नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याणा न्यूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ चबी आए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षन के बगैर चुनाव कराने के इलाबाद हाई कोट के निन्ने पर राश्टी पिछुडा वर्ग मोचा की राश्टी अद्धस चौधरी विकास पठेल ने राज्य की भाजपस सरकार पर जोड़दार हमला बोला है चौधरी विकास पठेलेकार की उत्तरप्रदेश भाजपस सरकार की और से सुप्रीम कोट के फैसले पर अमल नाक करना ओबीसी आरक्षन समाप्त करने का शड़न्त है उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट की और से डॉक्टर क्रे किश्ण मोटी और अन्य बनाम भारत सरकार के मामले में 11 मई 2010 को एवं विकास किशन लाल कवली बनाम महराश सरकार मामले में 4 मार्च 2021 को पंचाय चुनावों में आरक्षन लागू करने के लिए ट्रिपल टेस्ट प्रणाली के तहट आरक्षन लागू करने का आदेश दिया गया है मगर उत्तर प्रदेश सरकार की और से सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालंग किये बगैर ही नगर निकाय चुनावों में आरक्षन खोशित किया गया है बाजपा सरकार की और से सुप्रीम कोर्ट के आदिश पर अमल किये बगैर आरक्षन खोशित करना OBC के साथ धोके बाजी है यदि सरकार समय रहते इस पर अमल करती तो आज OBC आरक्षन समाप्त नहीं होता उन्होंने ये भी कहा कि हाला कि सुप्रीम कोर्ट ने इलहाबाद हाई कोर्ट की लखनाव खंडपीट के निर्ने पर रोक लगा दी है लेकिन भाजपा सरकार की OBC आरक्षन को लेकर मान सकता उजागर हो चुकी है उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार आरक्षन विरोधी है 27 प्रतिशत आरक्षण को भी निश्प्रभावी करने का कार्य किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में 69,000 शिक्षक भर्ती समें तमाम न्यूक्तियों में जबजस्त आरक्षण घोटाला सामने आया है और भयानक धोके भाजी की गई निजीकरण के माध्यम से आरक्षण समाप् में देरी होने से विकास के कार्य भी प्रभावित होंगे इसलिए भाजपा के उप्रोक्त शड़ंत्रों के खिलाफ उत्तर प्रदेश बंद का आभन किया गया उन्होंने बताया कि इस उत्तर प्रदेश बंद को देश के बड़े बहुजन नेता वामन में श्राम का भी राश्टी आदिवासी एक्ता परिशत समीत दर्जनों संगत्नों ने हिस्सा लिया वारणासी से हमारे समबाद दाता मयंक कश्यप की रिपोर्ट